पार्पी उमीद है आप सब स्वास्त है और सेफ है आज मैं आप लोगों के सामने बहुत ही टेस्टी एक डेकॉली टीश लेके आई हूँ जिसका नाम है लोटे मसाला तो चली आज का ये टीश शुरू करते हैं मैंने इस फिश को पहले से ही एक चमच नमक और हल्दी देके मैरिनेट करके रख दिये थे अभी हम इसमें आट करेंगे तीन चमच मैदा अभी हम इसमें आट करेंगे एक अंडा और अब इन सबको अच्छे से मैरिनेट करेंगे अब ये मैरिनेट हो चुका है अभी हम कराई में तेल डालेंगे और इसे थोड़ी देर कर रखेंगे जब तक नहीं अच्छे से गरम हो जाए अभी हम इसमें आट करेंगे एक एक फिलोटे फिश अभी हम सभी की को प्रास अुलिए अपको अब इसमेश आखेंगे तेल करेंगे गरम हो जाए लोग्या इसमेश अभी मेरा फिश अच्छे से फ्राई हो चुका है अभी हम हर एक फिश को अच्छे से प्लेट में उठा के रख देंगे मेरा सवी लोटे फिश अच्छे से फ्राई हो चुका है अभी हम इसी तेल में अच्छे से प्रियांस फ्राई करेंगे अभी हम इसमें आड़ करेंगे छोटी-छोटी टुप्रो में काटा हुआ तामादर इसे भी प्यांस के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम इसमें आड़ करेंगे तीन चमच लसन और अद्रक का पेस्ट अभी इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम इसमें आड़ करेंगे दो चमच हल्दी का पाउडर और अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तीन चमच कश्मीरी मिर्च और अब आड़ करेंगे स्वादन सा नमक और सब कुछ एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे चार हडी मिर्च अब हम इसमें आड़ करेंगे हाप का पानी और मसाले को पानी के साथ बिलकुल अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम फिर से हाप का पानी डालेंगे और अब थोड़ा सा और पानी डालेंगे अब ये उबालने लगा है अभी हम इसमें आड़ करेंगे एक चमच टॉमेटो के चमच और अब हम इसमें एक एक करके फ्रायट लोटे डालेंगे अबस्ट करके प्रायट करके लोटे करके लोटे फिश को अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे अभी हम उपर से थोड़ा सा हड़ा धनिया का पत्ता डाल देंगे तो दोस्तों आज का ये रेसिपी लोटी मसाला हाजिर है आप लोगों के सामने तो दोस्तों कैसा लगा आज का ये डिश ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत पूरिए तो आज के लिए थैंक्ट्यू जाके बार करने टवाचों करने लोगों के सेक्ष़ करने कि लिए तो दोस्तों में।